यहाँ पर R^n के लिए आपको सब ग्रुप टेस्ट अप्लाई करना है। R^n आपका अपने आप में वेक्टर स्पेस फॉर्म करता है। यहाँ पर चार सेट दे रखे हैं और हमें चेक करना है कि इन चारों सेट में से कौन subspace फॉर्म करेगा। तो सबसे पहले वो नॉन एम्प्टी होना चाहिए subspace होने के लिए, यानी कि जो चारों सेट हैं ए ऑप्शन ए बी सी और डी, ये सभी के सभी नॉन एम्प्टी हैं। यहाँ पर जो एलिमेंट्स हैं वो किस तरह से बिलोंग कर रहे हैं, R^n में एन टपल्स हैं A one, A two and so on A N. ये एन टपल है जो कि बिलोंग करता है R^n में। अगर यहाँ पर एक स्पेशल टाइप का सेट ले लिया जाए ऑप्शन ए के लिए जिसमें A one greater than equals to zero है, मान लेते हैं one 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 and so on one, ये बिलोंग करता है आपका R^n में। लेकिन अगर हम इसको किसी scalar c equals to minus one से मल्टीप्लाई कराते हैं तब सी अल्फा, सपोज करो हम इसको अल्फा कॉल कर देते हैं एलिमेंट को, ये बिलोंग नहीं करता है R^n में, इसलिए ऑप्शन ए आपका subspace फॉर्म नहीं करेगा। ठीक इसी तरह अगर हम देखते हैं बी में ज़ीरो वेक्टर है, यानी कि हम देख सकते हैं ज़ीरो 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 बिलोंग करता है R^n में, तो यहाँ पर R^n, सॉरी सेट जो है वो नॉन एम्प्टी है और ये subspace फॉर्म कर जाएगा। वो किस तरह से आप, मैं आपको बता देता हूँ। जहाँ पर greater than less than equals to powers जैसे ए स्क्वायर या प्रोडक्ट या डिवीजन, अगर आपको प्रोडक्ट या डिवीजन दिख रहा है उन केसेस में, या कहीं पर मोड फंक्शन है जिसको हम एब्सोल्यूट फंक्शन कह सकते हैं, या कहीं पर हमें आ, कोई कॉन्स्टिट्यूएंट में वन या कोई स्केलर ऐड है, जैसे कि अगर हम मान लें जो कि एलिमेंट है ये हमारा, इसके किसी कॉन्स्टिट्यूएंट में आ, कोई स्केलर ऐड है जैसे प्लस टू या प्लस थ्री, उस केस में वहाँ पर subspace फॉर्म नहीं करता है। तो यहाँ पर सेम कंडीशन अगर हम सी के लिए चेक करते हैं तो वहाँ पर स्केलर मल्टीप्लिकेशन फेल हो जाएगा, क्योंकि एलिमेंट वन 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 अगर हम कंसिडर करते हैं जिसको हम अल्फा कॉल करते हैं, जैसे हम इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कराएंगे तो आपका minus one equals to one minus one का स्क्वायर ये इक्वल नहीं होंगे, ऑप्शन सी फेल हो जाएगा। और ठीक इसी तरह आपका स्केलर से मल्टीप्लाई कराने पर ऑप्शन डी भी आपका subspace फॉर्म नहीं करेगा। तो करेक्ट ऑप्शन जो है इसमें ऑप्शन बी है, यहाँ पर ये करेक्ट है।